हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं Samsung Galaxy M40 जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है, और Realme 3 Pro जो Realme का एक बहुत अच्छा मोबाइल है। तो इस वीडियो में मैं दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपकी ज़रूरत के हिसाब से सबसे बढ़िया कौन सा रहेगा। तो अगर आप एक मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। Realme 3 Pro आपको मिल जाएगा ऑनलाइन चौदह हज़ार में और Samsung Galaxy M40 का रेट है बीस हज़ार रुपये। इन दोनों मोबाइल्स में छः हज़ार रुपये का फ़र्क है। चलिए देखते हैं अगर आप चौदह हज़ार रुपये खर्च करते हैं तो Realme के साथ आपको क्या-क्या मिलता है। तो जैसे आप इसको अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले ये मिनी बॉक्स रखा हुआ मिलता है जिसमें लगा हुआ मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर की तरफ रखे हुए मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल और एक मिलता है कवर। कवर की क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी मिलती है इस मोबाइल के साथ। इसी के साथ इसकी डिस्प्ले पर आपको स्क्रीन गार्ड भी पहले से ही लगा हुआ मिलता है Realme में, तो ये खूबी भी काफ़ी अच्छी है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखी हुई मिलती है ये डेटा केबल। इस डेटा केबल की क्वालिटी आपको बहुत अच्छी मिलती है, लेंथ भी इसकी काफ़ी बढ़िया है। बाकी कमी यह है इस मोबाइल के साथ आपको USB to micro USB cable मिलती है। ये इस मोबाइल के अंदर कमी है, आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट Realme 3 Pro में नहीं मिलता। बाकी इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है एक व्हाइट कलर के अंदर चार्जर, और सबसे अच्छी चीज़ यह है इसके अंदर आपको एक वूक चार्जर मिलता है। Realme 3 Pro में आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है और एक फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिलता है। तो ये सारा सामान आपको मिलता है चौदह हज़ार में Realme 3 Pro के साथ। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी अच्छा सामान आपको मिलता है। बाकी एयरफोन्स आपको इस मोबाइल के बॉक्स के अंदर नहीं मिलते। चलिए देखते हैं अगर आप छः हज़ार रुपये और ज़्यादा खर्च करते हैं तो बीस हज़ार में Samsung के साथ आपको क्या क्या मिलता है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं गैलेक्सी M40 को, इसमें बॉक्स के अंदर आपको पीछे की तरफ लगा हुआ मिलता है ये मिनी बॉक्स, जिसमें अंदर की तरफ रखे हुए मिलते हैं कुछ यूजर मैनुअल। कवर आपको गैलेक्सी M40 के साथ नहीं मिलता है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है बॉक्स के अंदर सबसे पहले मोबाइल, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखी हुई मिलती है ये डेटा केबल। इस मोबाइल के साथ आपको टाइप सी केबल मिलती है, लेकिन क्वालिटी इसकी नॉर्मल मिलती है, लेंथ भी इसकी नॉर्मल है। ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी में डेटा केबल आपको Realme 3 Pro के साथ मिलती है। बाकी इसके बाद आपको रखे हुए मिलते हैं एयरफोन्स। इन एयरफोन्स का आप पोर्ट देख सकते हैं, इसके साथ आपको टाइप सी एयरफोन्स मिलते हैं, क्योंकि इसके अंदर आपको हेडफोन जैक नहीं मिलता। ये इस मोबाइल के अंदर काफ़ी बड़ी कमी है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है एक ब्लैक कलर के अंदर चार्जर, और ये भी एक फास्ट चार्जर है। दोनों ही मोबाइल्स के साथ आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट तो मिलता है और उसी के साथ आपको बॉक्स के अंदर ही फास्ट चार्जर मिल जाते हैं। तो ये चीज़ दोनों में अच्छी है। तो ये सारा सामान आपको मिलता है Samsung के साथ। तो रेट में देखा जाए तो छः हज़ार रुपये का फ़र्क है और दोनों ही मोबाइल्स में आपको लगभग एक जैसा ही सामान मिलता है। बाकी रेट के हिसाब से देखा जाए तो ज़्यादा बढ़िया आपको Realme 3 Pro के साथ मिलता है, क्योंकि उसका रेट छः हज़ार रुपये कम है। इसके अलावा बॉक्स में ये सिम इजेक्टर टूल भी मिलता है। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ मोबाइल के डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलता है काफ़ी ग्लॉसी डिज़ाइन। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इन दोनों मोबाइल्स के बैक पैनल पर बहुत अच्छी लग रही है। डिज़ाइन के अंदर ये दोनों मोबाइल्स आपको बहुत अच्छे मिलते हैं, लेकिन और ज़्यादा बढ़िया आपको मिलता है गैलेक्सी M40।
इसमें आपको डबल कलर में शेड मिल जाता है, बीच में ब्लैक और साइड में आपको ब्लू कलर में शेड मिलता है। तो डिज़ाइन के अंदर ज़्यादा अच्छा M40 लग रहा है। बाकी बात करें कैमरे के बारे में तो Realme 3 Pro में आपको पीछे दो कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला 16 मेगापिक्सल का, दूसरा 5 मेगापिक्सल का और फ्रंट कैमरा इसमें आपको मिलता है 25 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इस मोबाइल की आपको बहुत बढ़िया मिलती है। वहीं दूसरी तरफ Samsung में आपको पीछे तीन कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला 32 मेगापिक्सल का है, दूसरा 8 मेगापिक्सल का और तीसरा 5 मेगापिक्सल का। इसमें आपको फ्रंट कैमरा मिलता है 16 मेगापिक्सल का। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको रेट के हिसाब से काफ़ी बढ़िया कैमरे की परफॉर्मेंस मिलती है, तो कैमरे के अंदर ये दोनों मोबाइल्स बहुत अच्छे हैं। बाकी आप देख सकते हैं कंप्लीट डिजाइन किसका ज़्यादा अच्छा लग रहा है, ये चीज़ आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। चलिए कर लेते हैं दोनों ही मोबाइल्स को स्टार्ट। मैं आपको दिखा देता हूँ यूजर इंटरफेस के अंदर कितना फर्क है, किस मोबाइल के अंदर आपको ज़्यादा अच्छा यूजर इंटरफेस मिलता है। बाकी बात करें डिस्प्ले के बारे में तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले साइज मिलता है 6.3 इंचेस का। Realme 3 Pro में आपको 14,000 में मिलती है चार जीबी की रैम और चौंसठ जीबी की इंटरनल स्टोरेज। Samsung में आपको मिलती है 20,000 में छह जीबी की रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी की इंटरनल स्टोरेज। तो रेट में फर्क होने की वजह से आपको Samsung में ज़्यादा मेमोरी मिलती है। बाकी यूजर इंटरफेस दोनों ही मोबाइल्स में कुछ इस तरीके से मिलता है। आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। Realme 3 Pro में आपको मिलता है कलर ओएस का वर्जन 6 और Samsung के अंदर आपको मिलती है वन you आई। ज़्यादा अच्छा यूजर इंटरफेस जो आपको मिलता है वो Samsung के अंदर मिलता है। इसका यूजर इंटरफेस काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है और आइकन्स भी इसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं Realme 3 Pro से। तो यूजर इंटरफेस में ज़्यादा अच्छा है Samsung. बाकी करीब से मैं आपको इन दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले दिखा देता हूँ। सबसे बड़ा जो फर्क है इन दोनों मोबाइल्स में वो है डिस्प्ले का। Samsung में आपको मिलती है एक लेटेस्ट पंच होल डिस्प्ले और Realme 3 Pro में आपको मिलती है एक नॉच वाली डिस्प्ले। तो देखने में जो ज़्यादा अच्छी डिस्प्ले लग रही है वो Samsung की लग रही है लुक के अंदर। बाकी कलर्स दोनों ही डिस्प्ले के अंदर आपको बढ़िया मिलते हैं। क्वालिटी में देखा जाए तो ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी की डिस्प्ले आपको मिलती है Realme 3 Pro के अंदर। Samsung के अंदर भी आपको काफ़ी अच्छे कलर्स मिलते हैं। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में आपको सिम की ट्रे मिलती है। अब इस चीज़ में Realme 3 Pro ज़्यादा अच्छा है, इसके अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। लेकिन Samsung के अंदर आप दो सिम कार्ड लगाएंगे या फिर एक सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें इसमें एक साथ नहीं लग सकती। ना ही इसके अंदर आपको हेडफोन जैक मिलता है। लेकिन इस चीज़ में Realme 3 Pro आपको ज़्यादा बढ़िया मिलता है, इसमें आप तीनों चीज़ें एक साथ लगा भी सकते हैं और इसके अंदर आपको हेडफोन जैक भी मिलता है। बाकी दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिलता है, एंड्रॉइड पाई। इस चीज़ में ये दोनों अच्छे हैं। इसके अलावा रिसेंट एप्लीकेशन की विंडोज़ आपको कुछ इस तरीके से मिलती हैं। Realme 3 Pro में थोड़ी बड़ी विंडोज़ देखने को मिलती है प्रॉपर, और थोड़ी सी छोटी विंडोज़ मिलती है Samsung में। फिर भी ज़्यादा अच्छा यूजर इंटरफेस आपको Samsung के अंदर मिलता है। चलाने में ये मोबाइल ज़्यादा अच्छा लग रहा है Realme 3 Pro से। इसके अलावा बात करें बैटरी के बारे में तो Samsung में आपको मिलती है पैंतीस सौ एम एच की बैटरी और Realme 3 Pro में आपको मिलती है चार हज़ार पैंतालीस एम एच की बैटरी। दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये दोनों ही मोबाइल्स अच्छे हैं, लेकिन और भी ज़्यादा बढ़िया बैटरी बैकअप आपको मिलता है Realme 3 Pro में। इसके अंदर आपको और ज़्यादा अच्छी बैटरी मिलती है Samsung से। इसके अलावा बात करें प्रोसेसर के बारे में तो Samsung के अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 675 प्रोसेसर, जो कि एक काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। अगर आप एक हैवी यूजर हैं तो उस मोबाइल के अंदर आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। वहीं दूसरी तरफ Realme 3 Pro में आपको और भी ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर मिलता है स्नैपड्रैगन का 710।
तो और ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर आपको मिलता है Realme 3 Pro में। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। देखिए सबसे पहले मैटर ये करता है कि आपको किसके ऊपर ज़्यादा भरोसा है, आपको Samsung पे भरोसा है या फिर आपको Realme पे भरोसा है। इसके बाद आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ कौन सी है। अगर आपकी मेन ज़रूरत है कैमरे की, तो कैमरे के अंदर ये दोनों मोबाइल्स बहुत अच्छे हैं। आपको दोनों मोबाइल्स में काफ़ी बढ़िया कैमरे की परफॉर्मेंस मिलती है। आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं। ये आपके बजट के ऊपर ही मैटर करता है, आपका बजट चौदह हज़ार का है या फिर बीस हज़ार का। इसके अलावा अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल के प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर के अंदर ये दोनों ही मोबाइल्स बहुत अच्छे हैं। अगर आप Samsung लेते हैं तो उस मोबाइल के अंदर भी आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली, काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। लेकिन अगर आपका बजट चौदह हज़ार का है तो Realme 3 Pro आपके लिए और भी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। इसके अंदर आपको और अच्छा प्रोसेसर मिलता है कम रेट के अंदर, तो आप Realme 3 Pro लीजिएगा। बाकी अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल के डिस्प्ले की, तो देखिए जो डिस्प्ले क्वालिटी आपको मिलती है वो Realme 3 Pro में ज़्यादा अच्छी मिलती है। इसके अंदर आपको IPS display मिलती है और Samsung के अंदर आपको मिलती है TFT display. लेकिन डिस्प्ले के अंदर जो आपको कलर्स मिलते हैं दोनों ही डिस्प्ले के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिलते हैं, तो आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं। बाकी थोड़े से और ज़्यादा बेटर कलर्स आपको मिलते हैं Realme 3 Pro में। लेकिन Samsung के अंदर आपको मिलती है एक लेटेस्ट पंच होल डिस्प्ले, क्योंकि नॉच का जो डिज़ाइन है ये थोड़ा पुराना हो गया है डिस्प्ले में। आपको छः सात हज़ार की रेंज में भी आपको नॉच वाली डिस्प्ले मिल जाती है आजकल। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो Samsung के अंदर आपको लेटेस्ट डिस्प्ले मिलती है। तो अगर आपका बजट है बीस हज़ार रुपये तक का तो आप Samsung लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। इसकी पंच होल डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी लग रही है Realme 3 Pro से। बाकी अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल की बैटरी की, तो बैटरी के अंदर आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं, फिर भी आपको और ज़्यादा बढ़िया मिलता है Realme 3 Pro। Samsung M40 के अंदर भी एक दिन का बैटरी बैकअप आपको आराम से मिल जाता है। इसी के साथ दोनों मोबाइल्स में खूबी यह है आपको फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिलता है, तो इस चीज़ में ये दोनों ही अच्छे हैं। तो display, design, camera, battery, processor, हर एक चीज़ के हिसाब से देखा जाए तो ये दोनों ही मोबाइल्स अपनी अपनी जगह बहुत अच्छे हैं। ये आपके बजट के ऊपर भी मैटर करता है, आपका बजट चौदह हज़ार का है या फिर आप बीस हज़ार में Samsung भी ले सकते हैं। तो देखिए Realme 3 Pro चौदह हज़ार में एक बहुत बढ़िया मोबाइल है। बाकी दो चीज़ें Samsung के अंदर ऐसी हैं जो आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती हैं Realme 3 Pro से। एक तो इसके अंदर आपको पंच होल डिस्प्ले मिलती है, दूसरा इसका यूजर इंटरफेस ज़्यादा अच्छा है Realme 3 Pro से। तो अगर आपको लेटेस्ट डिस्प्ले चाहिए और इसके अलावा यूजर इंटरफेस आपको Samsung का पसंद है तो आप Samsung Galaxy M40 लीजिएगा। लेकिन अगर आपका बजट चौदह हज़ार तक का ही है तो आप Realme 3 Pro ले लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। हर चीज़ के हिसाब से ये मोबाइल भी बहुत अच्छा है। बाकी मुझे इन दोनों मोबाइल्स में गैलेक्सी M40 ही पसंद आया पंच होल डिस्प्ले होने की वजह से। आप मुझे बताइएगा आपको कौन सा पसंद आया, ये चीज़ आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिएगा, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।